270 के निमित मैं हाँ मौझूद सभी सांसदों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ लेकिन इस 250 सत्रों के दर्मियान यू यात्रा चली है अब तक जिन जिन ने योगदान दिया है बे सभी अभिनिंदन के अधिकारी है मैं उनका भी आगर पुर्व स्मर्व करता हूँ सभाबती जी अब जब बहुत यार्टिकुलेट वे में दो अलग अलग घटनाओं को जोड़ करके अविपस्तुप कर रहे से मुझे जुरूर लगता है कि देश में जो लोग लेखन के शौकिन है वे जुरूर इस पर अब गौर करेंगे लिखेंगे कि ये 250 सत्र ये अपने हाप में समय व्यतित हुआ ऐसा नहीं एक विचार यात्रा भी रही है जैसा आपने कहा कि कभी एक बिल ऐसा आया था तो जाते जाते उसी के बिलकुल अलग साथ नया भी इस प्रकार चे आया समय बदलता गया परिस्तितियां बदलती गई और इस सदन में बदली हुई परिस्तितियों को आत्मसाथ करते हुए अपने को ढालने का प्रयास किया मैं समयता यह बहुत बड़ी चीज है और इसके लिए सदन के सभी सदस है जिन्होंने तक तक काम किया बदाई के बात रहे वह अदा किसी को लग सकता है बिच साल पाले मैंने तो यह स्टेंड लिया तब मैं कैसे बदल सकता हूँ लेकिन आपने इस प्रकार से अर्टिकलेट करके इस बात को पस्तित किया यह हमारी विचार यात्रा का प्रतिम है भारत की विकास यात्रा का प्रतिम है और वैस्विक परिवेश में भारत किस प्रकारते नहीने बातों को लीड करने का सामर्थ रखता है उसका उसमें प्रतिमिम है और ये काम इस सदन से हुआ है इसलिए सदन अपने आप में कवरवन उखव करता है मेरे लिए सब्भाग कि एका विशे है कि आज इस महत्वपुन आउसर का साक्षी बनने का और इसमें सरीख होने का मुझे आउसर मिला है ये साब कह सकते हैं कि कभी चर्चा चल रही थी समिधान निर्माताओं के बीच में किस तरदन एक हो या दो हो लेकिन आनुहों कहता है कि समिधान निर्माताओं ने जो व्रवस्था दी वो कितने उत्यूक रही है और कितना बढ़िया कॉंटुबिशन किया है अगर नीचला सदन जमिन से जुड़ा हुआ है तो उत्या सदन दूर तक देख सकता है और इस प्रकार से भारत की विकास यात्रा में नीचले सदन से जमिन से जुड़ी हुई ततकानिन चीजों का अगर प्रतिमीन ब्यक्त होता है तो यहां बैठे हुए महनुभावों से क्योंकि उपर है उपर वाला ज़रा दूर का देख सकता है तो दूर की दृस्टी का भी अनुभव इस सदन में कई इतियासित फल देखे इतियास बनाया भी है और बनते हुए इतिहास को देखा भी है और जरूरत पढ़ने पर उस इतिहास को मोडने में भी इस सदन में बहुत बड़ी सफलता पाई है उसी प्रकार से इस देश की गर्मान ने दिग्वच महालपुरुशों ने इस सदन का नित्रत हो किया है इस सदन में सहभागिता की है और इसके कारण हमारे देश की इस विकास यात्रा को और आजाते के बाद के बहुत सी चीज़े गढ़ने थी अब तो पटास साट साल के बाद बहुत सी चीज़े शेप ले लिया है तिजिए वो सुराज कालमे fear of unknown से हमें गुजरना पड़ता था उस समय जिस maturity के साथ सबने नेत्र तो किया है दिया है यह अपने आप में बहुत बड़ी बाद है अदेश हभावती जी यह सदन की बड़ी विशेस्ता है और दो पहनु खास है एक के इसका स्थाइत्वा पर्मनेंट कहें या इटर्नल कहें और दूसरा है दिवीदता डावरसिटी स्थाइट तो इसलिए है इटर्नल इसलिए है कि लोगसभा तो भंग होती है यह इसका जन्म हुआ अब तक कभी इसको न भंग हुई है न भंग होना है यानि यह इतनल है, लोग आएंगे जाएंगे लेकिन यह वबस्ता इतनल रहती है, यह अपनी उसकी एक विशेस्ता है, और दूसरा है विवित्त को यहां राज्यों का प्रतनीजीत्व प्रत्फित्ता है, एक प्रकार से भारत के फैडरल स्ट्रक्चर की आत्मा यहां पर हर प्रत्वल हमें प्रेजित करती है, भारत की विवित्ता, भारत के अनेक ताएंगे एक ताक जो सुत्र है, उसकी सबसे बड़ी ताकत इस सदन में नजर आती है, और वो समय समय पर यह रिफ्लेक भी होती रहती है, उसी प्रकार से उन विवित्ताओं के साथ, हम जब आगे परते हैं तब इस सदन का एक और लाप भी है कि हर किसी के लिए चुनावी अख़ड़ा पार करना बहुत सरण नहीं होता है लेकिन देश हित में उनकी उप्यूदिता कम नहीं होती है उनका अनुभा उनका सामर्थ उतना ही मुल्यवान होता है तो यह एक ऐसी जगा है कि जहां इस प्रकार के सामर्थवान महानुभा बिंड़ पे तक छेतरों के अनुभवी लोग उनका लाप देश के राजनितिक जीवन को देश के निति निधारों के अंदर उनका बहुत वह मिला, वैज्यानिक हो, खेल जगत के लोग हो, कला जगत के लोग हो, कलम के धनी हो, ऐसे अनेक महनुभावों का लाप, जिनके लिए चुनावी अखाडे से निकल करके आना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इस व्यवस्ता के कारण, हमारी बौदी संपदा का भी एक सत्रों में, और मैं मानता हूँ, इसका सबसे बड़ा उधारन, बाबा साब आमवेर कर स्वयम है, क्योंकि किसी किसी कारण संप को लोगसरवा में पहुंचने नहीं दिया गया, लेकिन यही तो राजसरवा थी, जहां बाबा साब आमवेर करके खारन, देश को बहुत लाब मिला, और इसलिए, इसलिए हम इस बात का गर्व करते हैं, कि यह सदन है, जहां से देश को बाबा साब आमवेर कर जिए से, अनिक महापूर्शों का हमें बहुत लाब मिला, यह भी देखा गया है, कि एक लंबा कालखंड ऐसा था, कि जहां बिपक्ष जैसा कुछ खास नहीं था, दिरोध भाव भी बहुत कम था, ऐसा एक बहुत बड़ा कालखंड रहा, और उस समय जो शासन व्यवस्ता में जो लोग बैठे थे, उनको वह सभागे रहा कि उनको इसका बहुत बड़ा सभागे भी मिला जो आज नहीं आजा, डगर डगर पर संगस रहते हैं, डगर डगर पर बिरोध भाव बेखते रहता है, तिकि उस समय, जो कि बिरोध पक्ष इस सदन में ऐसे बहुत ही अनुभव और विद्वान लोग बैठे थे, कि उन्होंने शासन व्यवस्ता में कभी दिरंकुस्ता नहीं आने दी, शासन में बैठे हुए लोगों को सही दिशा में जाने के लिए प्रेजित करने के कठोर काम इसी सदन में हुए है, यह कितनी ब हमारे प्रथम उपनाश्पती जी, दक्टर सर्वपली रादा कृष्ण जी ने इस सदन के सबन में जो बात कही थी, मैं उसको आपके सामने पस्तूत करना चाहूँगा डक्टर रादा कृष्ण जी ने कहा था, इसी चैर पर बैठते के उन्हों ने कहा था, और वो आज भी उतना ही उपयुकत है, और आप प्रणव मुखर जी, आदरने प्रणव मुखर जी के बात को उलेक करते हों, या आप स्वयम अपना दर्द वेक्ते करते हों, यह सारी बाते उसमें है, और उसमें रादा कृष्ण जी ने कहा था, हमारे विचार, हमारा व्यहवार और हमारी सोच ही, दो सदनों वाली हमारी समसभी अप्राणाली के आउचित्य को साबित करेगी, समिधान का हिस्सा बनी, इस द्वी सदनी व्यवस्ता की परिक्षा, हमारे कामों से होगी, हम पहली बार, अपनी समसभी अप्राणाली में, दो सदनों की शुरुवात कर रहे हैं, हमारी कोशिश होनी चाहिए, कि हम अपनी सोच, सामर्थ हो, और समझ से, देश को इस व्यवस्ता का अउचित्य साबिक करें, दाइसो सत्र की यात्रा के बाद, अनुभव का इतना संपूर होने के बाद, बर्तमान की और आने वाली पीडियों की जाई तो और बढ़ जाता है, कि दाक्टर राजा करसिंजी ने जो अपेक्षा की थी, कहीं हम उससे नीचे तो नहीं जा रहे हैं, क्या हम उन अपेक्षाओं को पूरा कर रहे हैं, या बदलते वे यूग में, हम उन अपेक्षाओं को भी और अच्छा वेल्वेडिस्टेस कर रहे हैं, यह सोचने का समय हैं, और मुझे विश्वास हैं, इस सदन की बतमान पीडि थी, और आने वाली पीडि थी, डाक्टर जाजा क्रिसिंग जी की या प्रेक्षाओं को पूरा करने के लिए निरंतर प्रयास करती रहेगी, और उसे आने वाले दिनों में देश को, अगर जैसा अभी आदाने सभाब अजी ने कहा, अगर हम पिसले 277 की विवेच ना करें, तो कई महत्वपूर्ण अइतियासिक वीर यहां पास हुए हैं, जो इस प्रकारते देश के कानून बने, देश के जीवन को चलाने का आधार बने हैं, और मैं भी पिसले 5 साल का हिसाथ किताब देखू, तो मेरे लिए बड़े सोभागी की बात है, कि अनेक महत्वपूर्ण घटनाओं का साक्षी बनने का आउसर मुझे भी मिला है, विद्वत्ता पूर्ण हर एक किसी की विचार सुनने का मुझे सोभागी मिला है, और कई बातों को नई सिरे से देखने का अउसर इसी सदन से मिला है, और इसके लिए मैं खुद लाभान भी धुआ हूँ, और मैं सब का अभारी भी हूँ, और अगर हम चीजों को सीखे, समझे, तो बहुत कुछ मिलता है, और उमेने यहाँ अनुभव किया है, तो मेरे लिए आप सब के बीच कभी कभी आकर के सुनने का मोका मिलता है, तो अपने आप में एक सोगाग्य है, अगर हम किखे समझे, तो बहुत कुछ मिलता है, और उमेने यहाँ अनुभव किया है, तो मेरे लिए आप सब के बीच कभी कभी आकर के सुनने का मोका मिलता है तो अपने आप में एक सोगाग्य है अगर हम पिखले पास साल के कौर देखें यही सदन है जिसने तीन तलाक का कानू होगा की नहीं होगा हरे को लगता दे यही पर अटक जाएगा लेकिन इसी सदन की मैचुरिटी है कि उसने एक बहुत बड़ा महत्वपोन विमन एंपावर्मेंट का काम इसी सदन में किया हमारे दोश में आरक्षन के विलो करके हर पल संगर्ष के बीज बोये गए है उसमसे तनाव पैदा करने के भरसुत प्रयास भी किये गए लेकिन ये गर्व की बात है कि इसी सदन ने सामायने बरके गरीब परिवार का दस प्रतिस्टरत आरक्षन का मिलने किया लेकिन देश में कही तनाव नहीं हुआ लोज भाव पैदा नहीं हुआ सहमति का भाव बना ये भी इसी सदन के कारण संभव हुआ है येसी प्रकार से हम जानते हैं GST, लंबे अर्सेते, जो को भी शासन में जिसकी जिम्यवारी है, हर लेकिने मेहनत की, कम्या है, नहीं है, सुधर नी चाहिए, नहीं सुधर नी चाहिए, ये सारी भी डिबेट चलती रहेंगी, लेकिन, बन नेशन, बन टैक्स सिस्टिम की और, इसी सदन में सर्वसंवति बना करके, देश को दिशा देने का काम किया है, और उसी के कारण, एक नए विश्वास के साथ विश्व में, हम अपनी बात रख पा रहे हैं, देश की एक ताउर घंदुक्ता, इसी सदन में, 1964 में जो वादे किये गए थे, कि एक साल के भीतर भीतर इस काम को कर दिया जाएगा, जो नहीं हो पाया था, वो धारा 370 और इसी सदन, और देश को दिशा देने का काम इस सदन में पहले किया, बाद में लोग सबने किया है, और इसलिए, ये सदन अपने आप में, देश की देटा, खंडिता के लिए इतने महतों को नेड़े के अंदर इतनी जो भूमिक आज़ा की है, वो अपने आप में, और ये भी एक विसेटा है, इस सदन, इस बात के लिए, जिस बात तो वियाद करेगा, कि समयजान के अंदर धारा 570 आई, उसको पिंट्रोडिश करने वाल मिस्टर एन गोपाला स्वामी है, वो इस सदन के पहले नेता थे, फास्ट लेडर थे वो, तो उन्होंने इसको रखा था, और इसी सदन ने उसको निकालने का काम भी बड़े गवरों के साथ करके, वो एक घटना अब इत्यास बन चुकी है, बिकिन यही पर हुआ है, हमारा सम्रादान निर्माताओं ने, हम लोगों को जो दाइत्व दिया है, हमारी प्राक्निक का है, कल्यान कारी राज्या, लेकिन उसके साथ एक जिम्यवारी है, राज्यों का कल्यान, यानि भारत है सच, हम कल्यान कारी, राज्य के रूपे काम करें, लेकिन है तो सेम काई, हम ल देश को आगे बढ़ा सकते हैं और उस काम को करने में इस सदन्य क्योंकि यह राज्य का रिप्रेजेंटेशन परिताकर के साथ करते हैं बहुत बड़ी भूमी का निभाई है और हमारी समिधानी समस्ताओं को ताकत देने का भी हमने क्याम किया है हमारा संग्य घाचा हमारा द में राजसावा इस बात को सुलिषित करती हैं कि देश में केंड्र और राज्य सरकारे प्रतिदवंदीन नहीं हैं लेकिन हम प्रतिभागी बन करके सहवागी बन करके देश को आगे ले जाने का काम करते हैं यहां जिन विचारों का आजान पदान होता है उसका जो अरक है जेहां के प्रतिष दिरहाध में ले जा क्करते हैं, अपने राजी की सरकारों को बताते हैं, राजी की सरकारों को उसके जूढ़ने के लिए प्रैरीड करने का काम जाने अम जाने भी सतर गुपे में करने की वाश्विकता होती हैं. देश का विकास और राज्यो का विकास ये दो अलग चीज़े नहीं है राज्यो के विकास के बिना देश का विकास संभव नहीं है और देश के विकास का नक्सा राज्यो के विकास के विप्रित होगा तो भी राज्यो के विकास नहीं कर पाएंगे और इस बातों को ये सदन सबसे ज़्यादा प्रतिविंदित करता है जीवन तो ताके साथ प्रतिविंदित करता है बहुती नीतियां केंदर सरकार बनाती है उस नीतियों में राज्यों की अपेक्षाएं राज्यों की सीती राज्यों कानूभाव राज्यों की रोजवराजी दिक्कते उने बातों को सरकार की नीती नीधारन में बहुती सठीक तरीके से कोई ला सकता है तो ये सदन ला सकता है इस सदन के सद सला से है और उसी का नाप हैडर स्ट्चर को भी मिलता है भारत सरकार और राज़र सरकार मिलकर के देश को आगे सब पामें एक साथ होने वाले नहीं है कुछ काम इच पांच साल होंगे तो कुछ काम अगले पांच साल होंगे लेकिन दिशा तै होती है और वो काम यहां से हो रहा है यह अपने आप में अधानिय सभावती जी 2003 में जब इस सदन के 200 साल हुई थे तब भी एक समारम होगा था और तब भी सरकार NDA की थी और अटर्जी हरी वाजपाई जी प्रधान मंत्री थे तो इस 200 में सत्र के समय जो अधनिय अटर्जी का जो भाशन था बड़ा इंटरस्टिंग था उनकी बात करने का अपना एक अगर वागा था कि उन्होंने कहा था कि हमारे संसदिय लोक तंत्रकी शक्ति बढ़ाने के लिए सैकंड चेंबर मौजूद है और ओन्होंने यह भी चेतावनी दी थी कि इस सेकंड हाउस को कोई सेकंडरी हाउस बनाने की गवतिव न करें यह चेतावनी अटल जी ने दी ते, कि सेकंड हाउस को कभी भी सेकंडरी हाउस बनाने की गल्ती न करे, अटल जी के उन बात को जब मैं पढ़ रहा था, तो मुझे भी लगा कि कुछ कुछ को आज के समयंद में कुछ नए तरीके से अगर पस्तुत करना है, तो मैं कहूंगा, कि राजसभा स सेकंड हाउस है, सेकंडरी हाउस कभी भी नहीं है, और भारत के विकास के लिए, इसे सपोर्टिव हाउस बने रहना चाहिए, जब हमारी समसद्य प्रणाली के पचास साल हुए है, कब अटल जी का एक भाशान हुआ था, समसद्य प्रणाली के पचास साल हुए है, और उस भाशा में, बड़े कभी भाव से उन्होंने एक बात बताई थी, उन्होंने कहा था, एक नदी का प्रवाह तभी तक अच्छा रहता है, जब तक कि उसके किनारे मिल्बूत होते हैं, और उन्होंने कहा था, कि भारत के समसद्य जो प्रवाह है, वो हमारा जो लोकतांत्रिक प्रवाह है, एक किनारा लोकसवाह है, दूसरा किनारा राजसवाह है, ये दो मजबूत रहेगे, तभी जाकर के लोकतांत्रिक प्रवाह का प्रवाह बहुत ही सर्थित तरीके से आगे भेड़ेगा, ये बात अगर नेतल जी ने उस समय कही थी, ये एक बात दिसीद है, कि भारत फाइबर सर्थर है, दूवित्तां से बढ़ा हुआ है, तब ये भी अनिवारी शर्थ है, कि हमें राश्ट्रिय द्रस्रिकोर्ण से ओजन नहीं होना है, राश्ट्रिय द्रस्रिकोर्ण को हमने हमेशा ही केंदरवर्ति रखना ही होगा, लेकिन हमें राश्ट्रिय द्रस्रिकोर्ण के साथ, छेत्री ये जो हीत है, इसका संतुलन भी बहुत सठीक तरीके से बनाना पड़ेगा, तब ही जाकर के हम उस भाव को उस संतुलन के द्वारा आगे बढ़ा पाएंगे और ये काम सबसे अच्छे धंग से कहीं हो सकता है, तो इस सदर्ण में हो सकता है, यहां के माननिय सद्दस्यों के द्वारा हो सकता है, और मुझे विश्वास है कि वो काम करने में हम नियंतर प्रयात्सरत है, रात्सरवा एक प्रकार से चेक एंड बैलेंस का विचार उसके मुल्च सिध्धानतों के लिए बहुत ही महत्वपूर है, लेकिन चेकिंग और क्लोगिग इसके बीच अंतर बनाये रखना बहुत आवश्वत होता है, बैलेंस एंड ब्लॉकिंग इसके बीच भी हमें बैलेंस बनाये रखना बहुत आवश्वत होता है, एक प्रकार से हमारे अनेक महानवाव ये बात बार बार कहते हैं, कि पूरी सदन चर्चा के लिए होना चाहिए, संभाद के लिए होना चाहिए, विचार भी मस्के लिए होना चाहिए, तीचे से तिखे सवर में बिवाद हो, कोई उससे नुक्सान होने वाला नहीं है, लेकिन आवर्सक है कि रुकावटों के विजाएंग हम संभात का रास्ता चुने मैं आज हो सकता है मैं जिनका उलेक कर रहा हूँ इसके सिवाए भी लोग होंगे लेकिन मैं दो दलों का आज में उलेक करना चाहूँगा एक NCP और दूसरा BJD और किसे का नाम छूट जाए तो मुझे च्छमा करना लेकिन मैं दो का उलेक करना हूँ इस दो दलों की विश्रता देखिए उन्होंने खुद ने discipline टाहि किया है कि हम well में नहीं जाएंगे और मैं देख रहा हूँ एक बार भी उन्होंके एक भी सदेशनी नियम को तोड़ा नहीं है हम सभी राजनितिक दलों को सीखना होगा including my party हम सब को सीखना होगा कि ये नियम का पानल करने के बावजुद भी ना NCP की राजनितिक विकास यात्रा को को रुकावट आई है ना BJD की राजनितिक विकास यात्रा को रुकावट आई है मतलब वेल में नजाकर के भी लोगों के दिल जीत सकते हैं लोगों का विस्वाज जीत सकते हैं ये और इसलिए मैं समझता हूँ including treasury bench हम लोगों ने ऐसी जो उच्चे परंपराएं दिर्बार जिनों ने की हैं उनका कोई राजनितिक नुक्सान नहीं हुआ है क्यों न हम उनसे कुछ सिखें हमारे सामने मौजूद है और मैं चाहूँगा कि हम भी वहाँ बैठे ते हमने भी वो काम किया और इसलिए और इसलिए मैं इस सारे सदन के लिए कहा हूँ कि हम NCP, BGD दोनों ने जो यह बहुत उत्तम तरीके से इस चीज़ को discipline फॉलो किया यह कभी ने कभी इसकी चर्चा भी होनी चाहिए उनका धन्यवाद करना चाहिए और मैं मानता हूँ जब दाइसो सत्र कर रहे हैं तो यह से उत्तम जो घटना है उसका जिक्र होना चाहिए और लोकों के धन में लानी चाहिए मुझे विश्वाथ है कि सदन की गरिवा के दिशा में जो भी आवशक है उसको करने में सभी सदस्र के भूमी का अधा करते रहते हैं आपकी वेदना व्यथा प्रगर होते रहती है हम सब कोशिश करेंगे इस दोसों पचासफे सत्र पे हम सब संक्र लेंगे विश्ष करके हम लोग भी लेंगे ताकि आपको कम से कम कस्ट हो आपकी भावनाओं का आदर हो और आप जैसा चाहते हैं वैसा ये सदन चलाने में हम आपके एक साथी बन करके सारे डिस्प्लिन को फॉलो करते हो करने का प्रयास करें इस संकल्प के साथ मैं फिर एक बार इस महतवपूर पड़ाव पर सब को बहुत बहुत सुब कामनाई देता हूँ और जिन्होंने यहां तक पहुँचाया है उन सब का धन्यवाद करके हुए मेरी वाणी को बिराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद जी